नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है। मैं Acharya Aekdev आज आप लोग को मैं बताने जा रहा हूं Ekadashi के बारे में, जो 27 अगस्त रविवार को 2023 जो Ekadashi की पूरी जानकारी मैं देने जा रहा हूं। शुक्ल पक्ष Ekadashi 27 अगस्त 2023 शुक्ल पक्ष Ekadashi तिथि आरंभ 27 अगस्त 2023 को प्रातः बारह बजकर आठ मिनट पर शुक्ल पक्ष Ekadashi तिथि जैसे समापन 27 अगस्त को अगस्त को रात्रि नौ बजकर बत्तीस मिनट पर होगा। पुत्रदा एकादशी व्रत 27 अगस्त 2023 Ekadashi व्रत पारण समय 28 अगस्त 2023 को सुबह पाँच बजकर कर संतावन मिनट से शुरू है। अर्थात कल रविवार है, रविवार है 27 अगस्त 2023, कल Ekadashi व्रत है। इस Ekadashi को पुत्रदा एकादशी बोला जाता है, जो कि ये इनका पारण जो है 28 तारीख को पाँच बज कर के सुबह में पाँच बज के संतावन मिनट से पारण आप कर सकते हैं। अब पूरी मैं इसकी विधि बता देता हूँ। जिन जिन विवाहित दंपतियों की संतान नहीं होती या कोई विघ्न रहता है, उनके लिए ये Ekadashi एक वरदान की तरह है। माना जाता है कि इस दिन व्रत और पूजा करने से अवश्य ही संतान की प्राप्ति होती है। इसके पिछले कई कहानियां जुड़ी हुई है, कोई जुड़ी है और कई लोगों ने इस व्रत की बदौलत अपनी निस्संतान जिंदगी को खुशियों से भर लिया। जो दंपति इस व्रत को करते हैं उनके दाम्पत्य जीवन के कलेश नष्ट हो जाते हैं। नियम और व्रत को मानने वाले के लिए हर मास में आने वाली Ekadashi का विशेष महत्व होता है। इस व्रत को करने से जीवन में शांति और समृद्धि और प्रसन्नता की प्राप्ति होती है। संतान प्राप्ति की आकांक्षा से दंपतियों के लिए पौष और श्रावण मास शुक्ल पक्ष Ekadashi व्रत फलदायक होता है। इस Ekadashi को पुत्रदा एकादशी कहते हैं। पुत्रदा अर्थात संतान देने वाली। पूरे वर्ष के दौरान दो बार पुत्रदा एकादशी आती है। पूस माह की पुत्रदा एकादशी और उत्तर भारतीय प्रदेशों में अत्यधिक महत्व के साथ मनाई जाती है, जबकि श्रावण मास की पुत्रदा एकादशी देश के अन्य प्रदेशों में महत्व की मानी जाती है। जिन दंपतियों को जीवन में संतान सुख की प्राप्ति नहीं होती, वे इस वरदान की प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं। वैष्णव समुदाय के बीच श्रावण मास की शुक्ल पक्ष एकादशी को पवित्रोपना एकादशी या पव पवित्री एकादशी के नाम से जाना जाता है। जन्म मृत्यु के समय में किए जाने वाले संस्कारों का हिंदू धर्म में अत्यधिक महत्व है। हिंदू धर्म में मृत्यु के समय कुछ महत्वपूर्ण संस्कार निर्धारित है जो केवल पुत्रदा पुत्र द्वारा ही किए जाते हैं। पुत्र के द्वारा किए जाने वाले अंतिम संस्कारों से ही माता पिता की आत्मा को मुक्ति मिलती है। माता पिता की मृत्यु के बाद श्राद्ध की नियमित क्रिया क्रियाएं भी पुत्र द्वारा ही समा संपादित की जाती है। ऐसा माना जाता है कि श्राद्ध करने से मृतक की आत्मा को तृप्ति मिलती है। जिस जिन दंपतियों के जीवन में पुत्र सुख की प्राप्ति नहीं होती है, अत्यधिक परेशान रहते हैं। पुत्र सुख की प्राप्ति के लिए पुत्र दा एकादशी का व्रत रखा जाता है। जिन दंपतियों को कोई पुत्र नहीं होता, उनके लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत अत्यधिक महत्वपूर्ण है। श्री पद्म पुराण में कथा है कि द्वापर युग में महेश महिष्मतीपुरी की राजा महीजित शांति एवं धर्म प्रिया प्रिय था, लेकिन वह पुत्र विहीन था। राजा ने शुभ चिंतकों ने यह बात महामुनि लोमेश जी को बताई तो उन्होंने बताया कि राजन पूर्व जन्म के एक अत्याचारी धनहीन वैश्य थे। इसी एकादशी के दिन दोपहर के समय वे प्यास से व्याकुल होकर एक जलाशय पर पहुँचे तो वह तो वहाँ गर्मी से पीड़ित एक प्यासी गाय को पानी पीते देखकर उन्होंने उसे रोक दिया और स्वयं पानी पीने लगे। राजा का ऐसा करना धर्म के अनुरूप नहीं था। अपने पूर्व जन्म के पुण्य कर्मों के फलस्वरूप वे अगले जन्म में राजा तो बने, किंतु उस एक पाप के कारण कारण संतान विहीन हैं। पुनः महामुनि मुनि ने बताया कि राजा के सभी शुभचिंतकों यदि श्रवण मास शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को विधि पूर्वक यह व्रत करें और उसका पुण्य राजा को दे दे तो निश्चय ही उसे संतान रत्न की प्राप्ति होगी। इस प्रकार मुनि के निर्देशानुसार प्रजा के साथ प्रजा के प्रजा के साथ जब राजा ने भी यह व्रत रखा तो कुछ समय बाद रानी ने एक तेजस्वी पुत्र को जन्म दिया। तभी से इस एकादशी को पुत्रदा एकादशी कहा कहा जाने लगा। पुत्रदा यानी पुत्र देने वाली। इस व्रत को करने वाले को सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके श्री हरि का ध्यान करना चाहिए। सबसे पहले धूप दीप आदि भगवान नारायण का पूजन करना चाहिए। उसके बाद फल फूल नारियल पान सुपारी लौंग बैर आंवला आदि से श्री हरि को अर्पित करना चाहिए। पूरे दिन निराहार रहकर संध्या के समय कथा श्रवण पश्चात फलाहार करना चाहिए। भक्ति पूर्वक इस व्रत को करने से सभी कामनाओं की पूर्ति होती है। संतान की इच्छा रखने वाली निसंतान व्यक्ति को भी इस व्रत को प्राप्त प्रताप से संतान रत्न की प्राप्ति होती है। जो दंपत्ति श्रद्धा से इस व्रत को करते हैं उनके दाम्पत्य जीवन के कलेश और कष्ट भी नष्ट हो जाते हैं। एकादशी के व्रत को समाप्त करने को पारण कर, पारण कहते हैं। एकादशी व्रत के अगले दिन सूर्योदय के बाद पारण किया जाता है। एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त हो द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले करना अति आवश्यक है। यदि द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले समाप्त हो हो गई हो तो एकादशी व्रत का पारण सूर्योदय के बाद ही होता है। द्वादशी तिथि के भीतर पारण न पारण न करना पाप करने के समान होता है। एकादशी व्रत का पारण हरि वासर के दौरान भी नहीं करना चाहिए। श्रद्धालुओं व्रत कर रहे हैं, उन्हें व्रत तोड़ने से पहले हरि वासर समाप्त होने की प्रतीक्षा करनी चाहिए। हरि वासर द्वादशी तिथि की पहली एक चौथाई अवधि में अवधि है। व्रत तोड़ने के लिए सबसे उपयुक्त समय है प्रातः काल होता है। व्रत करने वाले श्रद्धालुओं को अध्ययन के दौरान व्रत तोड़ने से बचना चाहिए। कुछ कारणों की वजह से अगर कोई प्रातः काल पारण करने में सक्षम नहीं है तो उसे मध्याह्न के बाद पारण करना चाहिए। आज के दिन अगर आप आज के दिन गंगा जल डाल दीजिए नहाने में, गंगा में नहाइए। अगर गंगा सरोवर में नहीं नहा सकते, तालाब में नहाइए। अगर वहाँ भी व्यवस्था नहीं तो आप अपने घर में ही बाल्टी में गंगा जल डाल दीजिए, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए और फिर आप उसमें जल भर के आप नहा स्नान कीजिए। उसके बाद आज के दिन ब्रश से मुँह मुँह नहीं धोना चाहिए। आज कोई दतमन से मुँह धो लीजिए, दातुन से, या तो आप उंगली से आप धो लीजिए और जीभी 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 कर लीजिए। और आज के दिन साबुन नहीं लगाना चाहिए और ना बाल ना नाखून नहीं काटना चाहिए। आज अगर Ekadashi है तो आज एक दिन पहले ही तुलसी रख ले। अगर विष्णु भगवान को ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, दोनों आप नमा भी बोल सकते हैं, वासुदेवाय बोल सकते हैं। इस नाम से अगर आप तुलसी दल आप अर्पण करते भगवान विष्णु ठाकुर जी को, लड्डू गोपाल को, सब एक ही हैं, आप करें और मक्खन का भोग लगाएं और गाय को चने की दाल और गुड़ और केले का भोग लगाएं और ब्राह्मणों को कुछ अन्न दान करना चाहिए। यानी जो व्रत कर रहे हैं वो दिन में और रात के जो राशन आप आपके जो खाते हैं वो उतना आपको कम से कम दान करना चाहिए। दान कीजिए, ब्राह्मणों को दान देना अति उत्तम फल मिलेगा आज के दिन। और गाय को अगर आप खिलाते हैं, गौशाला गौशाला में जा कर के खिलाया खिलाएं, कई किसी भी प्रकार से आप गाय को आज के दिन जरूर खिलाएं। उनको गाय के पाँव छू करके और उनको प्रणाम करें। और उनके खूर जो होते हैं, जिसको नाखून बोलते हैं, गाय के राइट पाँव से में अगर ना खूर में कुछ लगा हो तो वो आप उंगली में ले करके अपने भ्रिकुटी पे तिलक करें।
तो आपको 33 कोटि देवी देवता का आशीर्वाद मिलेगा। और गाय को आज सींग पे, सर पे, पीठ पे, पूंछ पे सहलाइए हाथ, दोनों हाथ से। इससे आपके भाग्य रेखा हंस, आप बोलते हैं ना भाग बदला जाता कर्म से, तो ये भी एक कर्म है। आपके भाग्य में अगर कुछ ऊंच नीच होगा, अगर आप ऐसा करते नहीं, सब दिन कर सकते हैं, तो अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन, Ekadashi के दिन अगर ये उपाय करेंगे तो इससे आपको तो लाभ मिलेगा मिलेगा, साथ में आपके पितरों को भी लाभ मिलेगा और पितरों को लाभ मिलेगा, आपके संतान को भी लाभ मिलेगा। वही पितृ आपको आशीर्वाद देंगे जो कि आपके घर में सुख शांति मिलेगा। आपके कुल देवी भी इससे प्रसन्न होगा। Ekadashi व्रत इतनी सभी, सभी पर्व से महत्वपूर्ण। आप कोई अगर मान लीजिए उपवास नहीं करते हैं तो कम से कम ये शुक्ल पक्ष की Ekadashi व्रत अगर बारह, बारह महीने में चौबीस Ekadashi होते हैं, शुक्ल पक्ष में एक Ekadashi होता है और एक कृष्ण पक्ष में होता है। बहुत आदमी को ये नहीं मालूम है कि Ekadashi कितने बार आते हैं। तो भैया ऐसा है, शुक्ल पक्ष में Ekadashi आती है एक और कृष्ण पक्ष में भी एक Ekadashi आते हैं। महीने में दो Ekadashi, एक अमावस्या, एक पूर्णिमा। और ये जो है चार दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है। जो Ekadashi का व्रत कर लिया, उपवास कर लिया, वो सबका उपवास कर लिया। इसी के साथ आप सभी का, आप सभी को Ekadashi पर्व की, शुक्ल पक्ष पुत्रदा एकादशी की हार्दिक बधाई और शुभकामना। जिनको भी पुत्र नहीं हुआ है, जिनको इच्छ दंपतियों की इच्छा है पुत्र प्राप्ति के लिए, तो उनके लिए मैं यही प्रार्थना करूं, करता हूं, जो यह वीडियो देख रहे हैं उनको जरूर पुत्र संतान प्राप्ति के योग बन जाए, यही प्रभु से मैं प्रार्थना करता हूं। अगर चैनल को लाइक नहीं किए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए। इसी के साथ राधे राधे, हरि बोल हरि बोल हरि बोल, हर हर महादेव, हर हर महादेव।